हेलो स्टूडेंट्स, ये नरेशन का पार्ट टू है और इसमें हम लोग आज क्या सीखेंगे कि डायरेक्ट स्पीच में प्रोनाउन जो रहता है उसको हम लोग इनडायरेक्ट स्पीच में कैसे चेंज करेंगे और साथ ही साथ चेंजेस ऑफ टेंसेस को भी सीखेंगे। और अगर आप लोग नरेशन का पार्ट वन नहीं देखे हैं तो फटाफट से जाइए, डिस्क्रिप्शन लिंक है उसको देख लीजिए, फिर यहाँ पे आ जाइए ताकि कॉन्सेप्ट अच्छी तरह से क्लियर हो। चलिए आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो डायरेक्ट स्पीच में अगर प्रोनाउन रहता है तो उसको इनडायरेक्ट में कैसे लेकर आएंगे, how to change it. Okay, ये हम लोग आज का टॉपिक है। तो जैसे कि एक एग्जांपल दे देता हूँ, उसके बाद हम बता देते हैं रूल्स सारे। तो पहला एग्जांपल है Rohit told me you should you should do your work. Okay, तो यहाँ पे जो यू है और योर है, ये दोनों ये दोनों क्या है, प्रोनाउन है। ओके, तो इसको क्या करना है, हम लोग को इनडायरेक्ट में चेंज करना है। तो क्या हो जाएगा इसका, Rohit told me that I should do my work. Okay, तो यहाँ पे तो चेंज हो गया। अब हम लोग कुछ रूल सीख लेते हैं जो हमेशा एप्लीकेबल होता है और हम लोग उसको हमेशा अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि डायरेक्ट स्पीच हुआ ये हम लोग का, और ये हो गया इनडायरेक्ट। डायरेक्ट में अगर कहीं पे आई रहता है तो वो क्या बन जाता है, ही बन जाता है। ओके, अगर वी रहता है तो वो दे में चेंज हो जाता है। माई है तो वो हिज में चेंज हो जाएगा। दिस है अगर डायरेक्ट में प्रोनाउन तो वो दैट में चेंज हो जाता है। और भी है इसके, जैसे कि आवर है तो आवर का क्या चेंज हो जाएगा, देयर। मी है, यहाँ पर नहीं होगा, मी है तो इसका हिम हो जाएगा। अस है अगर तो उसका देम हो जाता है। ओके, और अगर दीज है तो उसका दोज में चेंज हो जाएगा। तो ये कुछ रूल्स है, ये ये अगर हम लोग अपने माइंड में हमेशा रखें तो बहुत इजीली जो है डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करने में आसानी हो जाएगा। और साथ ही साथ ये जो है हर तरह के Sentence है ना उसमें एप्लीकेबल होता है, कहीं भी हम लोग का मिस्टेक नहीं होता है। नेक्स्ट टॉपिक है आज के वीडियो का जो है चेंजेस ऑफ टेंसेस।
Okay, changes of tenses. तो सबसे पहला रूल हम लोग देखते हैं, रिपोर्टिंग वर्ब यदि प्रेजेंट या फ्यूचर में हो, किसमें हो, प्रेजेंट या फ्यूचर। रिपोर्टिंग वर्ब क्या होता है और इसको जो है डायरेक्ट स्पीच में से क्या रिलेशनशिप है, सब मैंने पार्ट वन में बता दिया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, जाके देख लीजिए और समझ के आ, अपना आइडिया क्लियर कर लीजिए। तो रिपोर्टिंग वर्ब में प्रेजेंट या फ्यूचर टेंस जब भी रहे तब रिपोर्टिंग स्पीच के वर्ब में कोई चेंज नहीं होता है। जैसे कि एक एग्जांपल अगर हम दें तो Rohan says I like egg. अभी मैंने क्या बोला है कि प्रेजेंट या फ्यूचर टेंस में रहे कभी भी रिपोर्टिंग वर्ब, तो रिपोर्टिंग स्पीच जो है, रिपोर्टिंग स्पीच में इसका जो वर्ब रहेगा, राइट, इसका जो वर्ब रहेंगे उसमें नो चेंज, कोई चेंज नहीं होगा, नो चेंज। ओके, तो ये तो एक Sentence हम लिख दिए हैं, इसको अब हमको चेंज करना है, तो कैसे करेंगे? Rohan says that he likes egg. Okay, reporting verb ये रहा, प्रेजेंट में है, ओके, सेज है ना ये, तो किसमें है ये भैया, ये प्रेजेंट में है। I like egg present में है, तो ये जो रिपोर्टिंग स्पीच का जो वर्ब है, जिसको हम लोग लाइक बोल रहे हैं, ये जो वर्ब है रिपोर्टिंग स्पीच का वर्ब, ये जो है नो चेंज, यानी कि प्रेजेंट में है तो प्रेजेंट में ही यूज होगा। और सिंस ही के साथ एस या ई एस लग जाता है वर्ब में, वर्ब को बैठाने पे, तो इसलिए एस या ई एस लग गया है। अदरवाइज अगर यहाँ पे सेड रहता, मान लीजिए अगर ये पास्ट में रहता तो यहाँ पे लाइक्ड हो जाता, ई डी लग जाता, लेकिन ये प्रेजेंट है तो ये प्रेजेंट में ही रहेगा। ये तो रहा प्रेजेंट का एग्जाम्पल, प्रेजेंट टेंस का एग्जाम्पल। अब थोड़ा सा फ्यूचर टेंस का एग्जाम्पल ले ले। क्या है? Priya will say I will go home. Okay, ये तो फ्यूचर में है, कैसे पता चल रहा है? विल को देखकर। विल या शैल जो है ज़्यादातर फ्यूचर में यूज़ होता है और यहाँ पे भी विल ही लगा हुआ है, तो इसका चेंज कैसे हो जाएगा? Priya will say that she will go home. Okay, will था, क्या हम बोले हैं, फ्यूचर टेंस में रहेगा तो रिपोर्टिंग स्पीच का जो वर्ब है नो चेंज होगा, कोई चेंज नहीं होगा। तो इसका जो वर्ब है विल, तो विल में ही रहेगा, तो इसीलिए यहाँ पे प्रिया will say, will ही है। ओके, तो सी विल गो, यहाँ पे भी विल ही है, वुड नहीं हो गया। ठीक है, तो ये रहा एग्जाम्पल टू, आई होप समझ में आया हो। और ये किसका एग्जाम्पल है? ये जो है फ्यूचर टेंस का एग्जाम्पल है।
ओके, अब चलते हैं रूल नंबर टू की ओर। रूल नंबर टू में क्या है हम लोग का कि रिपोर्टिंग वर्ब यदि पास्ट टेंस में रहता है, पास्ट टेंस में रहेगा, ओके, तब रिपोर्टेड स्पीच, तो जो रिपोर्टेड स्पीच है, इसका जो वर्ब है, इसका जो वर्ब आएगा हम लोग का, इसको पास्ट टेंस में बदल दिया जाएगा। किसमें बदल देंगे हम लोग? पास्ट टेंस में। ओके, ये रहा पास्ट टेंस में अगर हम लोग का रिपोर्टिंग वर्ब रहता है तो रिपोर्टेड स्पीच के वर्ब को भी पास्ट टेंस में ही बदल दिया जाएगा। जैसे कि एग्जांपल देते हैं, he said I am your brother, उसने कहा कि मैं तुम्हारा भाई हूँ। ध्यान से देखिए इसे, ये जो है पास्ट में है, है ना, से सेड सेड होता है ना, तो ये तो पास्ट में है, तो क्या इसका चेंज होगा फिर? He said that he was my brother, ये चेंज हो गया। एम था, किसमें था? प्रेजेंट में, किसमें चेंज कर दिए? पास्ट में, क्योंकि यहाँ पे क्या बोल रहा है, रिपोर्टिंग वर्ब यदि पास्ट टेंस में रहता है तो रिपोर्टिंग स्पीच का जो वर्ब है उसको भी हम लोग पास्ट टेंस में ही बदल देंगे। तो ये रिपोर्टिंग स्पीच है, इसका वर्ब कौन है? एम, तो इसको भी हम लोग पास्ट में ही बदल दिए, यानी कि वाइज में कर दिए। एक और एग्जाम्पल है, एक और एग्जाम्पल है, example number two, what's this? ये है कि she said to me I am sing a song, ये रहा। ओके, तो इसको इनडायरेक्ट में कैसे चेंज करेंगे? सी सेड टू का हमेशा याद रखिएगा टोल्ड होता है, told me that she was sing a song. यहाँ पे भी सेड है यहाँ पे, तो यहाँ पे जो प्रेजेंट है वो किसमें चेंज हो जाएगा? पास्ट में चेंज हो जाएगा। एम इज आर एम का पास्ट क्या होता है? वाज वेयर होता है, तो सी के साथ हमेशा वाज लगेगा, तो इसलिए पास्ट में हम लोग का चेंज हो गया। अब यहाँ पे कुछ हम सिंस रूल्स बताए हैं, बोले थे कि रूल्स बताएँगे, तो वो रूल्स का अब बारी आ रहा है, डायरेक्ट में और इनडायरेक्ट में रूल्स क्या क्या है। डायरेक्ट पहला है कि अगर सिंपल प्रेजेंट में कोई Sentence रहता है, यानी कि रिपोर्टिंग स्पीच रहता है, तो इनडायरेक्ट में जाकर वो सिंपल पास्ट हो जाएगा।
कब कब चेंज होगा? जब रिपोर्टिंग वर्ब, जब रिपोर्टिंग वर्ब जो है वो किसमें रहे? वो पास्ट टेंस में रहे, तभी जो है जो हम नीचे वाला रूल्स लिख रहे हैं वो जो है एप्लीकेबल होगा। अदरवाइज, अदरवाइज तो हम सारा रूल बता ही दिए है ना। तो अब सेकंड में जाते हैं प्रेजेंट प्रो में। ओके, प्रेजेंट प्रो यानी कि प्रेजेंट प्रोग्रेसिव Sentence जो रहता है दैट वन किसमें चेंज हो जाएगा? पास्ट प्रो यानी कि प्रोग्रेसिव। प्रोग्रेसिव यानी कि होता है कि जो चल रहा है। ओके, प्रोग्रेसिव, प्रोग्रेसिव मतलब होता है जो कंटिन्यू, जो चल रहा है अभी, तो उस तरह का Sentence को हम लोग प्रेजेंट है तो उसको पास्ट में चेंज कर देंगे। अब और एक आते हैं कि अगर प्रेजेंट परफेक्ट है डायरेक्ट में तो इनडायरेक्ट में क्या चेंज हो जाएगा? पास्ट परफेक्ट में। आराम से एकदम चेंज कर देते हैं। अगर यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट प्रो रहता है तो क्या चेंज हो जाएगा फिर? पास्ट परफेक्ट प्रो में। ओके, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल कुछ देख लें तो आइडिया क्लियर हो जाता है हम लोग का। अ, तो पहला एग्जाम्पल है Mohan said I have done my work. ये हम लोग का एग्जाम्पल है। ये किसमें है? सिंस यहाँ पे हैव है, राइट, तो क्या समझ में आ रहा है? ये जो है प्रेजेंट परफेक्ट में है, क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट जहाँ पे भी रहता है वहाँ पे एक तो हैव जो है जरूर से जरूर रहते हैं और फिर वर्ब का थर्ड फॉर्म लगता है। तो इसका इनडायरेक्ट में अगर हम लोग चेंज करें तो कैसे चेंज होगा? Mohan said that he have, present में है तो पास्ट में क्या हो जाएगा? Had done his work, right. ये हो गया चेंज हम लोग का। यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट से क्या हो गया? पास्ट परफेक्ट में चेंज हो गया हम लोग का, जो कि हम रूल तुम आप लोगों को यहाँ पे बता दिए हैं। ओके, अब आते हैं हम लोग एग्जाम्पल नंबर टू पे, देख लेते हैं। एग्जाम्पल देखने से आइडियाज क्लियर होते हैं। Example number two, he said I have been playing a game, a game since 2 PM. Okay, I have been playing a game since 2 PM. ये कौन सा Sentence है? ये जो है प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव है। हैव बीन लग गया है तो समझ में आ रहा है प्रेजेंट परफेक्ट है, राइट।
ठीक है। और प्रोग्रेसिव जो है वो कैसे पता चल गया, प्लेइंग है और साथ ही साथ टू पी एम यानी कि टाइम बता दिया है, तो टाइम मेंशन कर देगा plus has have been I N G, तो क्या समझ आएंगे वो Sentence प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव में है। और अगर आप लोगों को इस, इस टाइप के सेंटेंसेस को बहुत अच्छे से समझना है, कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, तो मैंने टेंस का भी बहुत अच्छे से वीडियो बना दिया है, आप लोग को डिस्क्रिप्शन लिंक मिल जाएगा, उसको आप लोग जाके देख लीजिएगा। तो इसका क्या चेंज हो जाएगा फिर, he said that he had been playing a game since 2 p.m. गया। ये कौन सा Sentence था ऊपर वाला, प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव Sentence था, किसमें चेंज हो गया, पास्ट परफेक्ट प्रोग्रेसिव में, जो कि लास्ट वाले एग्जाम्पल को दर्शाता है। अब आते हैं रूल नंबर थ्री की ओर। यदि इन्वर्टेड कॉमा के भीतर किसी भी तरह का कथन हो जो कि लगता है कि यूनिवर्सल ट्रूथ है, है ना, यानी कि वो यूनिवर्सली कंसीडर किया जाता है, तो रिपोर्टिंग वर्ब का जो पास्ट टेंस रहने पर भी रिपोर्टिंग स्पीच में, रिपोर्टिंग स्पीच के वर्ब जो रहता है उसमें कोई चेंज नहीं रहेगा। क्या बोले हम कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर कोई यूनिवर्सल ट्रूथ रहता है, किस केस में, यूनिवर्सल ट्रूथ के केस में, ठीक है, जो यूनिवर्सली माना जाता है, या फिर वहाँ पे इंटर, इंटरनल जो रहता है, इंटरनल, इंटरनल ट्रूथ, या कोई प्रोवर्ब, प्रोवर्ब यानी कि मुहावरा, मुहावरा भी ना वो यूनिवर्सल ट्रूथ के कैटेगरी में उस टाइप का आ जाता है कि हर कोई मुहा-, उस मुहावरे को यूज़ करता है, इसीलिए उसके कैटेगरी में आ जाता है। तो उस समय क्या होगा, रिपोर्टिंग वर्ब जो है इसका जो पास्ट फॉर्म रहता है, रिपोर्टिंग वर्ब का जो पास्ट टेंस अभी बता दे रहे हैं कैसे जो रहता है, तभी भी, तभी भी रिपोर्टेड स्पीच में, रिपोर्टेड स्पीच का जो वर्ब रहेगा, जो वर्ब रहेगा उसमें नो चेंज, नो चेंज, ठीक है, कोई चेंज नहीं। अभी तक हम लोग क्या सीखे हैं, क्या सीखे अभी तक हम लोग कि अगर, अ, रिपोर्टिंग वर्ब में सेड रहे तो क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। किसमें, ये भी पास्ट में ही चेंज हो जाता है। लेकिन अब क्या देख रहे हैं कि यूनिवर्सल ट्रूथ रहेगा अगर और रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में रहेगा, तभी भी रिपोर्टिंग स्पीच का जो वर्ब है नो चेंज, कोई चेंज नहीं होगा। जैसे एग्जाम्पल देते हैं, example one, my father said the earth moves round the sun. ये हम लोग का एक Sentence है, ओके। इसको कैसे चेंज करेंगे, सिंस यहाँ पर सेड है, पास्ट में है, my father said that The earth moves round the sun. No change. जैसा यहाँ पे लिखा हुआ the earth moves round the sun, वैसे ही हम लोग यहाँ पे लिख दे the earth move round the sun. क्योंकि अगर हम लोग यहाँ पे पास्ट कर देते तो मीनिंग क्या हो जाता है, अर्थ मूव करता था, लेकिन ऐसा तो है नहीं, यूनिवर्सल ट्रूथ है, अभी भी मूव करता है अर्थ और मूव करता ही रहेगा। तो यूनिवर्सल ट्रूथ में जब भी यहाँ पे रिपोर्टिंग वर्ब जो पास्ट में रहे या प्रेजेंट में रहे, कोई फर्क नहीं पड़ता है। यहाँ पे जो रिपोर्टेड स्पीच है इसमें नो चेंज, कोई चेंज नहीं होगा वर्ब में, डायरेक्टली हम लोग उसको उतार देंगे और उसका आंसर जो है आ जाएगा। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल यहाँ पे कोई ये नहीं बोल पाएगा कि ये जो है नो मूव होता है, नॉट मूव्ड। यहाँ पे हम लोग मूव्ड जो है नहीं बैठाएंगे, कभी भी मूव्ड मत बैठाना, ठीक है, नॉट मूव्ड। नेक्स्ट है एग्जाम्पल टू, एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। What's the example? The shopkeeper said honesty is the best policy. Shopkeeper ने कहा कि honesty is the best policy. क्या चेंज होगा इस, इसका? ये जो है honesty is the best policy, ये क्या है? ये एक प्रोवर्ब है, या फिर ये भी बोल दे सकते हैं कि ये जो है एक ट्रूथ है, इटर्नल ट्रूथ है। ओके, तो इसका क्या चेंज हो जाएगा? The shopkeeper, the shopkeeper said that honesty is the best policy. Okay, ये हो गया हम लोग का चेंज। ये जैसा Sentence था वैसे ही उतर गया, no change in the verb, is का वाज नहीं हो जाएगा। यहाँ पे सेड रहे या यहाँ पे सेज रहे, सेड है पास्ट में, सेज है प्रेजेंट में, तो यहाँ पे हम लोग जो है वाज, जो वाज है उसको ना बैठा दे, नॉट वाज, वाज नहीं लगना चाहिए। यूनिवर्सल ट्रूथ मीन्स जो सच बात रहता है, ओके, जो पूरा दुनिया कंसीडर करते रहता है और वो चलता आ रहा है, तो उसमें जो है कोई प्रॉब्लम नहीं, रिपोर्टिंग वर्ब चाहे कुछ भी रहे, हम लोग का जो Sentence है इजीली उतार दो और इसका चेंज हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को नरेशन का ये जो कंटेंट है और साथ ही साथ रूल्स अच्छे लगे हों तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिए और डेली नए अपडेट्स पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.